इस बुलेटिन इस स्पॉंसर बाइ कॉटिल एकडमी रिवा जिबध कर तलास शुरू की गई थी इसी दोरान आत्म गलानी होने के कारण की सोरी ने फांसी का फंदा लगा दिया जिसे उपचार के दोरान संजय गादी अस्पताल में दम तोड़ दिया बताया जाता है कि आरोपी अखिलेस मिश्रा गोविंगर थाना चेतर के सिव पुर्वा चौकी के गणवा का रहने वाला है जिसके खिलाफ मामला दर्चकर पुलिस ने जांच परताल शुरू कर दी है आपको बता दी कि एक दिन पहले ही विश्रम धियाला धाना चेतर में की सोरी के साथ दुसकर्म की घटना घटीत हुई थी जिसके बाद पुलिस आरोपी की तलास करी रही थी कि गोविंगर में एक बार फिर नाबालिक के साथ दुसकर्म की वारदात सामने आई है वहीं जिले में हो रही घटनाओं को लेकर एक बार फिर प्रशासन को दोशियों के घरों में बुर्डोजर चलाने की आवशकता है आए सुनाते हैं मृतिका के परिजनों और अस्पताल प्रबंधन का इस मामले में क्या कहना है हम घर पे नहीं थे बाहर थे खेत में और बच्ची बाहर गई थी तो वहां अमीत मिसरा ने और अकलेस मिसरा ने उसके साथ बलतकार किये जो गहों का बोजह मैं काठा कर रहा था तो हहां से अब आच चिलाहट के आई तो मैं सोचा के किसकी आवाल मैं समझ गया कि बच्ची तु मेरी बाहर गई थी तो मैं जब यहां से आवाज लगां के काउन है तो अपना भाग दिया मैं उसको गाली भी दिया फिर बच्ची घर आई गई मैं खेर चला गया तो दस-पांच मिनट में बच्ची के माँ जब आई घर पर तो उसको लटके हुए खांसी भी पाई तो चिला ही जब मैं गया कल के दिन करीब 10-11 बजे के आसपास हमारे पास एक गुबिंदगर थाना चेतर के ग्राम से एक वयस्क बालिका को लेकर आया गया था और वो अचेता वस्था में थी और बताया गया कि उसने फांसी लगा लिए उसकी इस्तिती गंबीर थी उसको तत्काल बढ़ती किया गया उसे कृतिम शांस देने के ज़र्वत पड़ी तो मशीनों के रखा गया था रात में कल जांच भी और उसके परिजनों ने उस समय यह भी बताया कि उसके साथ दुशकर्म हुआ है तो तत्समन में पुलिस को भी सुचित किया गया था पुलिस अपनी करवाई कर रही है कल ब अप्तियों को कारण उस पश्टा तह क्या था